जी नमस्कार दोस्तों, EMRS hostel warden examination classes में आपका स्वागत है। हम लोग अभी सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, पैटर्न हम लोगों ने पढ़ लिया है। इससे पहले पांच सब्जेक्ट के सिलेबस हम लोगों ने डिटेल में जान लिया है कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। इसी क्रम में हम छठा सब्जेक्ट जो हमारा है लैंग्वेज का है, जिससे तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस नंबर के आएंगे। लैंग्वेज को भी तीन भागों में बांटा गया है, एक है जनरल हिंदी, जनरल इंग्लिश और एक रीजनल भाषा रहेगा। इस तीनों दस दस नंबर के इससे प्रश्न आएंगे। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि जनरल इंग्लिश में दो दस अंक का होगा, उसमें हमें क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और किस किताब से पढ़नी है, इस चीज़ को हम जा रहे हैं इस वीडियो में चर्चा करने। सबसे पहला जो टॉपिक हमारा होगा ये जनरल इंग्लिश में है, वो है वर्ब की। हमें वर्ब पढ़ना है। वर्ब जैसा कि is am are was were will shall, ये सब वर्ब हैं। वर्ब मतलब क्रिया, क्रिया के बारे में हमें पढ़ना है। हमें टेंसेस के बारे में पढ़ना है, present tense, past tense, future tense, इसके जितने सब क्लास हैं उसको पढ़ना है। हमें वॉइस पढ़नी है, वॉइस मतलब एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस पढ़ने हैं। हमें जो सीखना है वो सब्जेक्ट वर्ब अरेंजमेंट, जो सेंटेंस बनाने की प्रक्रिया होती है, सेंटेंस मेकिंग होती है, उसे हमें सीखना है। उससे related question EMRS hostel warden में पूछे जाएंगे। आर्टिकल से क्वेश्चन होगा, आर्टिकल मतलब ए एन दी, तीन आर्टिकल्स होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कंप्रीहेंसिव आएगा, कंप्रीहेंसिव मतलब एक पैराग्राफ आएगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगली जो चीज़ है वो है फिलिंग इन द ब्लैंक्स आएगा, पूरा सेंटेंस दिया होगा, उसमें एक ब्लैंक दे दिया जाएगा, फिल इन द ब्लैंक्स, जिसमें आपको एक सही सब्जेक्ट, सही सेंटेंस, सही चीज़, सही वर्ड भरना होगा। आठवां जो टॉपिक है एडवर्ब। एडवर्ब जो वर्ब की विशेषता बताते हैं उसे एडवर्ब कहते हैं। जैसे रीड क्या है, वर्ब है, क्रिया है। पढ़ना क्या है, क्रिया है। मैं पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, ये क्रिया है। मैं बहुत तेज़ पढ़ा रहा हूँ, मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ, ये एडवर्ब है। यानी वर्ब से पहले जो भी चीज़ लगती है उसकी जो विशेषता बताती है उसे एडवर्ब कहें कहते हैं। हम इन सब चीज़ों को डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। फिलहाल हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, अपना सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं कि हमें पढ़ना क्या है, कितना पढ़ना है। नौवां तो टॉपिक है इंग्लिश में, वो एरर करेक्शन का है। पूरा सेंटेंस दिया जाएगा, उसमें एक कुछ गलत कर दिया जाएगा, उसी को हमें सही करना होगा। स्पेलिंग दी जाएगी, स्पेलिंग करेक्शन करना होगा, इसी में नौवें टॉपिक में आ जाएगा। दसवें टॉपिक में आ जाएगा सेंटेंस, सेंटेंस में आ जाएगा सेंटेंस बनाने के लिए पूछा जा सकता है, सेंटेंस को सही करने के लिए पूछा जा सकता है, सेंटेंस अरेंजमेंट पूछा जा सकता है। तो ये सेंटेंस का हो गया, हमें पूछना है कि सेंटेंस क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, उनका फॉर्मेशन कैसे होता है। इसमें उसके बाद ग्यारहवां जो टॉपिक है वो है अनसीन पैसेज का। अनसीन पैसेज मतलब एक पूरी पैराग्राफ दे दिया जाएगी और उससे रिलेटेड फिर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको पैराग्राफ पढ़ना होगा, उस पैराग्राफ के बेसिस पे आपको क्वेश्चन आंसर करना होगा। बारहवां जो टॉपिक है वो है वोकैबुलरी का, या मतलब कोई भी उसमें वोकैब जो है शब्दावली पूछी जाएगी, स्पेलिंग पूछे जाएंगे, उसका अर्थ पूछा जा सकता है। तेरहवां टॉपिक है एंटोनिम्स और सिनोनिम्स का है, विलोम और पर्यायवाची शब्द पूछे जाएंगे, इंग्लिश में पूछे जाएंगे। दसवां चौदहवां टॉपिक है ग्रामर का। ग्रामर में सब कुछ आता है, इंग्लिश ग्रामर में सारा चीज़, वही सेंटेंस से लेके पूरी चीज़, आर्टिकल, वर्ब, जितना भी है सारा चीज़ आपको इसमें पढ़ना होगा। पंद्रहवां टॉपिक है इडियम्स एंड फ्रेजेज का है, जो लोकोक्ति और मुहावरे होते हैं वो भी पूछे जाएंगे। इसी पंद्रह टॉपिक से दस क्वेश्चन इंग्लिश में पूछे जाएंगे। वैसे तो है बहुत विशाल है, बहुत बड़ी चीज़ है इसको पूरा कवर करना, लेकिन हम उम्मीद करेंगे, हम प्रयास करेंगे कि इसको जो है पाँच छः लेक्चर में पूरी इंग्लिश को कवर कर लें और वो मोटा मोटा जो मेन मेन टॉपिक है या मेन में जो क्वेश्चन आने की संभावना उसको हम पढ़ लें। फिलहाल जो हमें पढ़ाई करनी है इंग्लिश में इन्हीं पंद्रह टॉपिक पे पढ़ना है। आगे के वीडियो के लिए अगले वीडियो में हम लैंग्वेज के तीसरा जो दूसरा सब्जेक्ट है हिंदी, उसके बारे में चर्चा करेंगे।